नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel V R story blog में। दोस्तों, हम पहुंचे हैं कोटा उत्तर के पूर्व विधायक महोदय श्रीमान प्रहलाद जी गुंजल के पास में और वहां जाकर हमने वसुंधरा जन रसोई योजना, मोदी सरकार के दूसरे कार्यकाल और कोटा की कोचिंग इंडस्ट्री के शुरू करने के विषय पर जो सवाल पूछे हैं और उनसे जवाब जानने के प्रयास किए हैं। आइए दिखाते हैं आपको उनसे लिए संवाद के विषय को। नमस्कार दोस्तों, हमारे बीच में है राजस्थान की भारतीय जनता पार्टी के कद्दावर नेताओं में शामिल कोटा उत्तर के पूर्व विधायक महोदय श्रीमान प्रहलाद जी गुंजल और कई तरह के प्रश्न राजनीतिक विषयों से जुड़े हुए इनसे जानने का हम प्रयास करेंगे। सर, स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
सर, मेरा पहला प्रश्न ये है कि वर्तमान समय में पूर्व मुख्यमंत्री श्रीमती वसुंधरा राजे जी की पहल पर वसुंधरा जन रसोई योजना की जो पहल चल रही है वो राजस्थान के संपूर्ण जिलों में चल रही है और कोटा में जो क्रियान्वयन की जिम्मेदारी है वो वहाँ पर है। इस विषय पर आप क्या कहना चाहोगे?
देखिए, पूरे राजस्थान में चल रही है और जिम्मेदारी खाली मेरे पर नहीं है, सब कार्यकर्ताओं पर है। और ये मुख्यमंत्री जी, पूर्व मुख्यमंत्री जी का सभी कार्यकर्ताओं को आम आह्वान है। कोरोना काल में लोग दिहाड़ी मजदूरी जिनकी चली गई, परिवार के परिवार खत्म हो गए। राजस्थान सरकार ने इंदिरा रसोई के नाम से निःशुल्क भोजन की नौटंकी की। कुछ समय बाद पता चला कि लोगों ने, इंदिरा रसोई वालों ने पैसा वसूलना शुरू कर दिया। तब सरकार की पोल खुल गई, सच्चाई सामने आई। भामाशाहों से चंदा इकट्ठा करके लोगों को इंदिरा रसोई के माध्यम से खाना खिला रहे हैं। और चंदा कौन इकट्ठा कर रहे हैं? मंत्री जी का बेटा चंदा इकट्ठा कर रहा है, कांग्रेस के कार्यकर्ता चंदा इकट्ठा कर रहे हैं। आप कल्पना कर सकते हैं कोई मंत्री का बेटा किसी चंदा मांगने जाएगा तो क्या हाल होंगे और उसका हिसाब क्या है भैया? और इसीलिए जब इंदिरा रसोई लड़खड़ा गई तो वसुंधरा जी ने कहा गरीब व्यक्ति भूखा नहीं सोना चाहिए, भाजपा के तमाम कार्यकर्ताओं को उसका सहयोगी बनकर खड़ा होना चाहिए। और हमने वसुंधरा जन रसोई के नाम से गरीबों के लिए भोजन वितरण का कार्यक्रम चला रखा है। लगभग एक महीना हो गया और अभी पिछले दिनों कार्यकर्ताओं की बैठक में तय किया कि इसको तीस जून तक चलाएंगे, जब तक हालात सामान्य नहीं हो जाते।
सर, एक छोटा सा सवाल मेरा एक और रहेगा। मोदी सरकार की 2.0 जो कार्यकाल चल रहा है उसमें दो वर्ष पूर्ण हो चुके हैं, तो इस विषय पर आपका क्या कहना है? क्योंकि इस दो वर्ष के कार्यकाल में बड़े बड़े डिसीजन भी हुए हैं, तो कोरोना की महामारी जैसी त्रासदी का भी सामना सरकार ने किया है। इस विषय पर आपका क्या कहना है?
देखिए, कोरोना ने पूरी दुनिया को हिला दिया, सवाल भारत का नहीं है, लेकिन भारत ने जिस आत्मविश्वास के साथ इसका मुकाबला किया है, मोदी जी की सरकार ने, आज वैक्सीनेशन, कल पिचासी लाख लोगों का एक दिन में वैक्सीनेशन हुआ है। ये भारत सरकार के प्रयास हैं। अट्ठारह साल से ऊपर वालों को सबको निःशुल्क वैक्सीनेशन का प्रधानमंत्री जी ने निर्णय लिया और इस दो साल में ऐतिहासिक फैसले, चाहे राम मंदिर निर्माण का काम प्रारंभ करना हो, धारा तीन सौ सत्तर हटाना हो, कल्पना नहीं कर सकते थे लोग कि धारा तीन सौ सत्तर हट भी सकती है क्या।
एक झटके में हटा दिया और सब कुछ सामान्य है। और आज तो गुपकार संगठन के लोगों ने कह दिया प्रधानमंत्री जी बैठक में शामिल होने के लिए जा रहे हैं, सब घुटने टेकते नजर आ रहे हैं भारत सरकार के दृढ़ फैसलों के सामने। इसलिए मोदी जी का दो साल का ये जो जीरो टू का कार्यकाल है बहुत ऐतिहासिक है।
सर, एक छोटा सा प्रश्न हमारे शहर से जुड़ा हुआ है, क्योंकि कहते हैं कि कोटा की जो अर्थव्यवस्था है वो कोचिंग नगरी पर, शिक्षा पर जुड़ी हुई है, तो इस कंडीशन में आप क्या कहना चाहोगे ताकि अर्थव्यवस्था पटरी पर लौट जाए, क्योंकि कई सारे लोग परेशान हैं, छोटे से छोटा लेकर बड़े से बड़ा व्यक्ति भी परेशान है, तो इस कंडीशन में आप क्या सुझाव देना चाहोगे?
देखिए, ये बात सच है कि कोटा की अर्थव्यवस्था को आजकल कोचिंग प्रभावित कर रहा है, इस रूप में कि यहाँ पर लाखों विद्यार्थी रहते हैं, मकानों का किराया मिलता है, पेइंग गेस्ट का, भोजन का, रेस्टोरेंट का, पचास प्रकार की दुकानों का, सबका कारोबार विद्यार्थियों के इस आने जाने पर निर्भर करता है। और इसलिए कोटा की खुशहाली के लिए, कोटा के कारोबार की खुशहाली के लिए सरकार को अब बहुत जल्द शीघ्र कोचिंग खुलवाने का प्रयास करना चाहिए।
सर, आपका अमूल्य समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।